दोस्तों, अगर आपकी शादी हो गई है लेकिन अभी तक आपका Marriage Certificate नहीं बना है तो अब आपको टेंशन नहीं लेना है। इस video को देख करके दोस्तों आप ऑनलाइन ही अपना जो Marriage Certificate है उसे बना सकते हैं। इस video के अंदर दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन घर बैठे ही अपना जो Marriage Certificate है उसे बना सकते हैं, बस कुछ मिनिमम डॉक्यूमेंट अपलोड करके, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों आपका Marriage Certificate बन जाएगा और जो भी एड्रेस आप देंगे उसी एड्रेस पर बाय पोस्ट आ जाएगा। तो कैसे दोस्तों अप्लाई करना है Marriage Certificate के लिए, इसका पूरा प्रोसेस क्या है, चलिए मैं आपको बता देता हूं। video पसंद आएगा तो like और शेयर कर देना। दोस्तों online marriage certificate बनाने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पर नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया लिखकर सर्च कर लेना है। आपके सामने पहला लिंक आ जाएगा नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया, तो इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके सामने गवर्नमेंट का जो पोर्टल है ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों चाहिए तो आप बर्थ सर्टिफिकेट बना सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस बना सकते हैं, पैन कार्ड बना सकते हैं, बहुत से डॉक्यूमेंट आप यहाँ से अप्लाई करके बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों Marriage Certificate अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको टाइप करना होगा Marriage Certificate और सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जिस जिस स्टेट में online marriage certificate अप्लाई हो रहा है उस स्टेट का जो डायरेक्ट लिंक है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे मध्य प्रदेश का लिंक दिया हुआ है, उसके बाद नीचे हरियाणा का लिंक दिया हुआ है, नीचे आएंगे तो दिल्ली का आपको लिंक देखने को मिल जाता है, यहाँ पर महाराष्ट्र का लिंक दिया हुआ है, उसके साथ साथ यहाँ पर नीचे देखेंगे गोवा का लिंक देखने को मिल जाता है। मतलब कि अलग अलग स्टेट का यहाँ पर डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है। अगर आपके स्टेट का यहाँ पर लिंक नहीं मिलता है तो यहाँ पर दोस्तों अलग अलग पेजेस भी है, ठीक है। तो आपको अलग अलग पेजेस पर जाकर चेक कर लेना है कि आपके स्टेट का यहाँ पर लिंक है या फिर नहीं है, ठीक है। यहाँ पर सूरत वगैरह का भी आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। तो जिस स्टेट का आपको लिंक चाहिए उसे आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे, उसके बाद उसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आपके सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर न्यू मैरिज रजिस्ट्रेशन आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आप अपना जो डिस्ट्रिक्ट है उसे सिलेक्ट करेंगे, आपका जो म्युनिसिपालिटी है, कॉर्पोरेशन है उसे यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आपके सामने मेन फॉर्म ओपन हो जाएगा, मैरिज रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है। इसे ही आपको फिलअप करना है, ठीक है। यहाँ पर तीन स्टेप में आपको फॉर्म भरकर सबमिट करना है। सबसे पहले स्टेप में जनरल इंफॉर्मेशन देना है, रजिस्ट्रेशन यूनिट यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे मेन ऑफिस, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर शादी हुआ स्टेट नेम यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। उसके बाद जिस सिटी में शादी हुआ वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। जिसके बाद यहाँ पर वेन्यू ऑफ मैरिज यानी शादी घर में हुआ था या फिर फंक्शनल हॉल में या फिर वर्शिप यानी कि मंदिर में, तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेंगे। अगर घर पर शादी हुआ था तो प्लेस ऑफ मैरिज टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, लोकेलिटी सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। जो भी लोकेलिटी है वो सेलेक्ट करेंगे, किस डेट को शादी हुआ वो यहाँ पर टाइप कर देंगे, ठीक है। जिसके बाद अगर आपके स्टेट में मैरिज रजिस्ट्रेशन का फॉर्म मीन्स पैसा लगता है, फीस लगता है, तो यहाँ पर देखने को मिलेगा।
अब यहाँ पर मैरिज फोटो आपको एक अपलोड कर देना है, शादी का जो फोटो है चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर देना है। जिसके बाद नीचे आएंगे, अब यहाँ पर ब्राइड ग्रूम इंफॉर्मेशन आपको देना है, जिसमें ब्राइड ग्रूम का जो फर्स्ट नेम है, मिडल नेम है, लास्ट नेम है, वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर जैसा दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर फादर या फिर मदर नेम टाइप करना है। यहाँ पर रिलीजन सेलेक्ट कर लेना है, जो भी रिलीजन है, जैसे कि यहाँ पर हम हिंदू सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर एज बताना है, शादी के समय एज कितना था, ठीक है, यहाँ पर आपको जो है टाइप कर देना है। यहाँ पर एक जो है पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है ब्राइड ग्रूम का, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड कर देंगे। जिसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर स्टेटस ऑफ, मतलब कि जब शादी हो रहा था तो अनमैरिड आप थे तो अनमैरिड आप यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर टाइप कर देना है। यहाँ पर रेसिडेंस एड्रेस, घर का पूरा एड्रेस टाइप करना है। स्ट्रीट नेम यहाँ पर टाइप करना है, लोकेलिटी आपको यहाँ पर टाइप करना है, सिटी नेम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। अगर ऑफिस में काम करते हैं तो ऑफिस का एड्रेस आप यहाँ पर देंगे, नहीं तो घर का ही एड्रेस आप यहाँ पर टाइप करेंगे। Phone numbers देंगे, उसके बाद क्या काम करते हैं वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ऑक्यूपेशन, ठीक है। ईमेल आईडी आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से। उसके बाद नेशनलिटी में इंडियन रखना, और अगर हैंडीकैप है तो हैंडीकैप के लिए चेकबॉक्स पे क्लिक करना होगा, नहीं तो आप इसे छोड़ देना। अब यहाँ पर ब्राइड इंफॉर्मेशन देना है, जिसमें दोस्तों ब्राइड का first name, middle name, last name यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप कर देना है, ठीक है। ब्राइड के फादर या फिर मदर के नेम यहाँ पर टाइप करना है। रिलीजन आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी रिलीजन है। जिसके बाद एज कितना था शादी के टाइम पर, वो एज आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। यहाँ पर जो है एक पासपोर्ट साइज ब्राइड का जो है फोटो अपलोड करना है, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके आप अपलोड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अनमैरिड सेलेक्ट करना होगा, शादी के समय जो स्टेटस था, ठीक है, अनमैरिड। उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर टाइप कर देना है, रेसिडेंस एड्रेस आपको यहाँ पर टाइप करना है, स्ट्रीट नेम यहाँ पर टाइप करना है, लोकेलिटी नेम आपको यहाँ पर टाइप करना है, सिटी नेम यहाँ पर आप टाइप कर देंगे। ऑफिस का एड्रेस है तो ऑफिस का एड्रेस दे दीजिए, नहीं तो घर का एड्रेस टाइप कर देना। Phone numbers आपको यहाँ पर टाइप करना है, ऑक्यूपेशन बताना है क्या काम करते हैं, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी आपको टाइप कर देना है और यहाँ पर जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अगर हैंडीकैप है तो चेकबॉक्स पे क्लिक करना होगा, नहीं तो इसे छोड़ देना। उसके बाद फॉरवर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप फॉरवर्ड करेंगे आपके सामने अगला स्टेप ओपन हो जाएगा विटनेस डिटेल का, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले ब्राइड ग्रूम साइड के विटनेस देना है, हर साइड के दो विटनेस देना होगा। तो जो फर्स्ट विटनेस है उसका डिटेल आपको यहाँ पर देना है, जिसमें फुल नेम यहाँ पर टाइप कर देंगे, middle name, first name, last name, ठीक है। जिसके बाद नीचे दोस्तों यहाँ पर फादर नेम इनके टाइप कर देना है, यहाँ पर आधार नंबर टाइप करना है, यहाँ पर ऑक्यूपेशन बताना है, जिसके बाद इनका एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर रिलेशनशिप टाइप कर देंगे, उनका आपके साथ क्या रिलेशन है। उसके बाद यहाँ पर एज टाइप करना है, उनका पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। जिसके बाद नीचे आएंगे, अब सेकेंड विटनेस का जो डिटेल है उसे दोस्तों आपको यहाँ पर फिलअप करना है, ठीक है, जिसमें full name, Aadhaar number, occupation, passport size photo सब कुछ यहाँ पर अपलोड करना है, जैसे आपने फर्स्ट विटनेस का भरा है, ठीक है, जैसे मैंने ऊपर बताया सेम टू सेम। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर ब्राइड साइड के जो विटनेस है उनका डिटेल आपको देना है, जिसमें ब्राइड साइड के जो फर्स्ट विटनेस होंगे उनका पूरा डिटेल आप यहाँ पर फिलअप करेंगे और एक फ़ोटो जो है पासपोर्ट साइज यहाँ पर अपलोड कर देंगे, जैसे ऊपर आपने भरा सेम विटनेस का डिटेल आपको देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सेकेंड विटनेस, सेकेंड विटनेस जो होंगे ब्राइड साइड के उनका पूरा डिटेल आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पर अपलोड करना है। सब कुछ होने के बाद नीचे आना है, फॉरवर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके सामने दोस्तों लास्ट स्टेप आएगा डॉक्यूमेंट अपलोड करने का, ठीक है। यहाँ पर कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है ध्यान से देख लीजिए। सबसे पहले कॉमन डॉक्यूमेंट देना है, तो कॉमन डॉक्यूमेंट में मैरिज इनविटेशन कार्ड जो होता है चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके उसे यहाँ पर अपलोड करना है। उसके बाद मेमोरेंडम ऑफ मैरिज उसे दोस्तों आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर देना है। अब यहाँ पर इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट देना है, जिसमें सबसे पहले ब्राइड ग्रूम का जो डॉक्यूमेंट है वो सब इस साइड अपलोड होगा और जो ब्राइड है उनका डॉक्यूमेंट इस साइड अपलोड होगा, ठीक है, मतलब कि अलग-अलग साइड अपलोड करना है। तो अगर किसी का भी पासपोर्ट बना है तो पासपोर्ट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, अगर किसी का भी नहीं बना है तो छोड़ देना, ये ऑप्शनल है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो proof of age, age proof आपको यहाँ पर देना है। तो इसमें आप चाहिए तो स्कूल का लिविंग सर्टिफिकेट दे सकते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हैं, जो डॉक्यूमेंट आपके पास इनमें से है वह डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, ठीक है। जैसे हमारे पास बर्थ सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर चलिए हम बर्थ सर्टिफिकेट अपलोड कर लेते हैं। जो ब्राइड ग्रूम है उनका इस साइड अपलोड करना है और ब्राइड का डॉक्यूमेंट इस साइड अपलोड कर देना है, समझ गए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे आना है, proof of residence, address proof आपको देना है। तो यहाँ पर चाहिए तो आप राशन कार्ड दे सकते हैं, लाइट बिल दे सकते हैं, आधार कार्ड दे सकते हैं, ठीक है। तो आधार कार्ड होगा तो ब्राइड ग्रूम का इस साइड अपलोड कर देना, जो ब्राइड है उनका डॉक्यूमेंट इस साइड अपलोड कर देना आधार कार्ड को। ये सब होने के बाद दोस्तों बस आपको क्या करना है, नीचे चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर फॉरवर्ड के ऊपर क्लिक करके आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है। अगर आपके स्टेट में फीस लग रहा होगा तो आपको थोड़ा बहुत फीस भी पे करना पड़ेगा, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। कुछ दिन बाद दोस्तों आपको एसएमएस आ जाएगा कि आपका Marriage Certificate बन गया है और स्पीड पोस्ट से आपके घर पर जो है आ जाएगा, जो भी आपने रेसिडेंशियल एड्रेस दिया होगा, ठीक है, उसी एड्रेस पर आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। इसी प्रकार से दोस्तों अगर आपके स्टेट का यहाँ पर लिंक दिया हुआ है तो यहाँ से अप्लाई करके आप अपने जो है Marriage Certificate बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।